यह electric car पैंसठ घंटे से भी कम टाइम के अंदर अट्ठाईस हजार से ज़्यादा बुक हो चुकी है। तो ऐसा क्या है इस electric car के अंदर जो लोग इसके लिए पागल हुए हैं, आइए जानते हैं। सबसे पहले मैं आप लोगों को बता दूं कि ये एक electric car है और ये विनफास्ट कंपनी की तरफ से आती है। विनफास्ट वियतनाम की कंपनी है और मॉडल जो लॉन्च हुई है वो उसका नाम है वी एफ थ्री, जिसे अभी रिसेंटली ही ग्लोबल मार्केट में लॉन्च किया गया है। और इस कॉम्पैक्ट एसयूवी को लोग बहुत ही पसंद कर रहे हैं, जिसका रिजल्ट ये है कि ये तीन दिनों के अंदर ही तीस हज़ार से ज़्यादा बुक हो चुकी है। और सबसे इंटरेस्टिंग पॉइंट तो ये है कि ये जो प्री बुकिंग अमाउंट है वो नॉन रिफंडेबल है, इसके बावजूद भी लोग इसके लिए पागल हुए पड़े हैं। इस कार का दो वेरिएंट लॉन्च किया गया है। इंट्रोडक्टरी प्राइस की बात की है तो nine thousand two hundred and forty eight dollar introductory price है अमेरिकन डॉलर में, और इंडियन रुपीज़ की प्राइस की बात की है तो इंडियन रुपीज़ में लगभग सात लाख सत्तर हज़ार के करीब में ये लॉन्च हुई है इंट्रोडक्टरी प्राइस के साथ। और टॉप एंड वेरिएंट की बात करें तो टॉप एंड वेरिएंट का प्राइस जो है वो twelve thousand three hundred and ninety dollar है। इंडियन रुपीज़ की बात की है तो इंडियन रुपीज़ में इसका कन्वर्जन हो जाता है दस लाख पैंतीस हज़ार रुपये। इसके अंदर बैटरी भी इंक्लूड किया गया है दोनों ही वेरिएंट्स के अंदर। वैसे मैं आप लोग को बता दूं कि ये जो विनफास्ट कंपनी है इसका प्लांट इंडिया में भी लग रहा है, चेन्नई के अंदर, जिस जहां पे विनफास्ट कंपनी ने चार हज़ार करोड़ से ज़्यादा इन्वेस्ट कर चुकी है और वहां पे प्लांट बनना तैयार हो चुका है और मैं भी बहुत जल्दी हमें ये कार इंडिया में भी देखने को मिल जाएगी। अब थोड़ी इसके इन्फॉर्मेशन के बारे में बात कर लेते हैं कि इस electric car के अंदर हमें क्या कुछ देखने को मिलेगा। तो सबसे पहले मैं आप लोग को बता दूं कि इस electric car के बैटरी के ऊपर आपको आठ साल तक का वारंटी दी जाएगी और अनलिमिटेड किलोमीटर का वारंटी दी जाएगी, जबकि व्हीकल पे आपको सात साल और एक लाख साठ हजार किलोमीटर तक का वारंटी दी जाएगी। कार के डायमेंशन की बात करें तो कार का जो लेंथ होने वाला है वो 3.1 मीटर से ज़्यादा होने वाला है, जबकि विड्थ की बात करें तो 1.6 मीटर से ज़्यादा होने वाला है और जो हाइट है वो भी 1.6 मीटर से थोड़ा सा ज़्यादा होने वाला है। अगर एमएम में बात करें तो एग्जैक्ट बात कर सकते हैं, एमएम में आपको जो लेंथ देखने को मिलेगा वो इकतीस सौ नब्बे एम एम का आपको लेंथ देखने को मिल जाएगा, सोलह सौ अठहत्तर एम एम का विड्थ देखने को मिल जाएगा और सोलह सौ बीस एम एम का आपको हाइट देखने को मिल जाएगा। तो बेसिकली इसका मतलब यही है कि हमें जो इंडिया में कॉमेट ईवी देखने को मिलती है उससे हमें ये थोड़ी सी ही ज़्यादा बड़ी देखने को मिलेगी और जब ये इंडिया में आएगी तो असली कंपटीशन कॉमेट ईवी से ही इसका होने वाला है। अब गाड़ी के अंदर की बात करें तो गाड़ी के अंदर आपको 550 लीटर का Boot Space मिल जाएगा, जो कि काफ़ी इंटरेस्टिंग है। एक छोटी सी कार के अंदर आपको 550 लीटर का Boot Space भी मिल जा रहा है। इसके अलावा कार में बैटरी कितने किलोवाट का यूज किया जाएगा इसका अभी इंफॉर्मेशन निकल के नहीं आया है, ना ही मोटर के बारे में इंफॉर्मेशन निकल के आया है। लेकिन मोटर के बारे में एक इंफॉर्मेशन जरूरी निकल के आया है कि सिंगल मोटर कॉन्फ़िगरेशन आपको इस electric car में देखने को मिल जाएगा। और साथ ही विनफास्ट ने क्लेम किया है कि ये electric car हमें 200 किलोमीटर तक का रेंज प्रोवाइड कर सकती है। इंटीरियर की बात करें तो इंटीरियर के अंदर हमें 10 इंचेस का इंफोटेनमेंट सिस्टम देखने को मिल जाएगा, जो कि एंड्रॉयड ऑटो और एप्पल कार प्ले के सपोर्ट के साथ आएगा। digital intrument cluster भी देखने को मिल जाएगा, मल्टी फंक्शनल स्टीयरिंग व्हील देखने को मिल जाएगा, ऑटोमेटिक क्लाइमेट कंट्रोल देखने को मिल जाएगा आपको, और दो एयर बैग्स आपको इस गाड़ी के अंदर देखने को मिलेंगे। साथ ही आपको इसमें क्रूज कंट्रोल का भी ऑप्शन मिल जाएगा। अब बहुत सारे लोग सोच रहे होंगे कि बुकिंग तो हो चुका है लेकिन ये गाड़ी डिलीवर कब होगी। मे बी इंडिया से भी लोग बुक किए होंगे, जहां तक मुझे उम्मीद लग रहा है, क्योंकि ग्लोबली इसे लॉन्च किया गया है। तो डिलीवरी की बात करें तो जैसा कंपनी के सीईओ ने बताया है कि वो इस गाड़ी को अगस्त 2024 से डिलीवर करना स्टार्ट करेंगे और इस साल उनका टारगेट सिर्फ 20,000 लोगों को ही डिलीवर करने का है। तो इसका मतलब यह है कि बाकी के 10,000 लोगों को ये गाड़ी इस साल नहीं मिलने वाली, अगले साल मिलेगी। तो अगले साल आपको अर्ली 2025 में मिल सकती है या बीच जात जात आपको 2025 के मिल सकती है। वैसे इंडिया में कितने लोग बुक किए हैं ये काफ़ी इंटरेस्टिंग बात होगी, और इंडिया में ये कब तक हमें देखने को मिलेगी ये भी काफ़ी इंटरेस्टिंग होने वाली बात है, क्योंकि ये जो गाड़ी है इंडिया में मे बी चेन्नई में ही बना के इंडिया में डिलीवर की जाएगी। चलिए वीडियो में यहीं तक जानकारी था इस गाड़ी के रिलेटेड। अगर ये वीडियो अच्छा लगा है तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और इसी तरह के इलेक्ट्रिक व्हीकल के रिलेटेड जानकारियां के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूरी करिएगा, ताकि आगे भी आपको ऐसे इंटरेस्टिंग वीडियोस मिलते रहें। और अभी भी आपके मन में किसी प्रकार का डाउट एंड क्वेश्चन बना हुआ है, कमेंट सेक्शन में कमेंट जरूरी करिएगा। तब तक के लिए गो ग्रीन गो इलेक्ट्रिक।